Hello everyone, welcome to Abhiyanta maths. दोस्तों, Abhiyanta maths यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल पे टेक्निकल जॉब और गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड न्यूज़ सबसे पहले आपको प्रोवाइड करवाया जाता है। तो जो लोग चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन को सेलेक्ट कर लें, ताकि कोई भी न्यू अपडेट होगा वो सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा। दोस्तों, इस वीडियो में हम आज बात करेंगे कि बिहार तकनीकी सेवा आयोग यानी BTSC JE result कब तक आने की संभावना है। साथ ही साथ कनीय अभियंता की छटनी बहुत जल्द और साथ ही साथ न्यू जो है वैकेंसी कब आने वाला है, ये सब बातें इस वीडियो में हम जानेंगे। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। ठीक है ना दोस्तों? देखिए क्या है, क्या न्यूज़ है वो मैं बता रहा हूँ, कृपया ध्यान से सुनिएगा। जरा जेई को हटाना कितना सही है और कितना गलत होगा, ये सब इस वीडियो में मैं बताऊंगा आप सबों को। देखिए, जैसा कि अखबारों की सूची है कि कार्यदक्षता के आधार पे हटाए जाएंगे कनीय अभियंता, 50 साल से ऊपर के कनीय अभियंता। ठीक है ना। देखिए, कराए कार्य क्षमता के आधार पर हटाए जाएंगे 50 साल से ऊपर के कनीय अभियंता। दोस्तों, ये ग्रामीण कार्य विभाग के द्वारा ऐसा बताया गया है, ठीक है ना। ग्रामीण कार्य विभाग के द्वारा ये सूचना दी गई है। अब इस न्यूज़ कितना सही है और कितना गलत है वो सब इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। साथ ही साथ नया वैकेंसी जो है वो कब आने वाला है, तो बने रहिए मेरे साथ। देखिए, पढ़ के सुना रहा हूँ मैं, ध्यान से सुनिएगा। करा ग्रामीण कार्य विभाग में कार्यरत कनीय अभियंता सैनिक को कार्यदक्षता के आधार पर हटाया जाएगा। अभियंताओं के काम का मूल्यांकन करने के लिए विभाग ने एक विशेष कमेटी बनाई है। कमेटी के अध्यक्ष विशेष सचिव, अपर सचिव, संयुक्त सचिव में कोई एक होगी। विभागीय मंत्री व सचिव की सहमति के बाद कमेटी गठित की गई है। अभियंता प्रमुख अशोक कुमार मिश्रा ने कमेटी गठन की अधिसूचना जारी की है। सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से पहले ही निर्णय लिया गया है कि 50 साल से पचास साल से ऊपर वाले कर्मियों को कार्यदक्षता के आधार पर नौकरी उसकी बरकरार रहेगी। मूल्यांकन कराने के लिए विभाग की एक कमेटी बनी है। तेईस जुलाई 2020 को इस बाबत आदेश जारी हो चुका है। तेईस जुलाई इतना को इस बाबत आदेश जारी किया जा चुका है। आदेश के आलोक में कई विभाग विशेषकर इंजीनियरिंग को इंजीनियरों को कार्यदक्षता के आधार पर हटाया जा चुका है। जबरन रिटायर की शुरुआत भवन निर्माण विभाग ने की थी, ये आज की नई बात नहीं है। इस क्रम में ग्रामीण कार्य विभाग जूनियर इंजीनियर सिविल की कार्यदक्षता के आधार पर हटाने का निर्णय लिया है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या दिया गया है कि कमेटी ने उन इंजीनियरों पर भी नज़र रखेगी जिनकी उम्र 50 से ज़्यादा होगी। इसकी कार्य कार्य क्षमता के आधार पर व्यवहार अध्ययन किया जाएगा। कमेटी यह देखेगी, क्या देखेगी कि कितना सही है और कितना गलत है, ये कार्यरत है कि नहीं, इनका कार्य कौशल कैसा है, है ना दोस्तों। तो इस तरह से इस वीडियो में मैंने और दूसरी बात BTSC JE result के लिए जो है हम लोग आंदोलन कर चुके हैं, ठीक है। दो बार आंदोलन हो चुका है जमकर, तीसरी बार आंदोलन की तैयारी है। तो छटनी करना जो है ना, BTSC JE जो है, BTSC JE Bihar technical service commission junior engineer civil electrical mechanical तीनों ब्रांच का रिजल्ट जो है एक साथ ही जारी होगा। तो जेई को हटाना उचित नहीं है। सिक्सटी साल क्राइटेरिया है, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट में साठ साल जो है दिया गया है, उसी तरह से बिहार सरकार को भी सोचना पड़ेगा कि ऐसा ना हो कि जो लोग कार्यरत हैं, काम कर चुके हैं, बिहार के लिए सेवा कर चुके हैं, उनको हटाया जाए। ये पूरे तरह से गलत है, अफवाह है, ठीक है ना। ऐसी सरकार को नहीं करना चाहिए। कितना कुछ बड़ा कदम सरकार को लेना पड़ेगा, ठीक है ना, वरना आंदोलन के लिए हम लोग तैयार हो जाएंगे दोबारा फिर से। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और न्यू अपडेट के साथ। Thank you. जय हिंद।